सिधी दात्री के चरणों में सबसे पहले शीश जुकाएं माता शार देख पाप के हम पर जो थोड़ी हो जाएं नवरात्रों में नव दुरगा के नव रूपों को भगतों ध्याएं नवा नवरात्रा आज भगतों सिधी दात्री को ही मनाएं नवरात्री भी आज तो संपन मा के क्रिपा से हो ही जाएं विधी विधान और निष्ठा पूरबक सिधी दात्री को जो ध्याएं उन भगतों के घर में फिरतो सारी ही सिधिया जहाए सिधी दात्री माता की है अनकमपा जिस पर हो जहाए सिधी दात्री माता की है सिंध सवारी करती मातो और इनकी है चार भुजाए कमल पुष्प है आसन इनका जो माता को बड़ा हिभाए एक हाथ में शंख है इनके दूजे में है चक्र उठाए तीजी भुजा में कमल पुष्प है चवधी में तो गदा सुहाए सभी सिधियों के दाता मा सिधी दात्री ही कहलाए अपने प्यारे भगतों के मा नई आभव से पार लगाए सिधी दात्री के वंदन से सिधी सभी प्राप्त हो जाए आठ से धिया होती भगतों आओ उनकी नाम बताए आठ से धिया होती भगतों पहली सिधी भगतों औरी मामा की भगती से मिल जाए दूसरी सिधी महिमा को भी माता की तो भगत है पार ती सिर सिधी गरिमा है जो महागोरी के तपसी आए चोधी को कहते है लगिमा माता महागोरी ही दिला है पाचवे सिधी भगतों प्राप्ती माता ही संभव कर पाए और छठी सिधी प्राकाम्य है माता महागोरी ही लाहाई शित नामक साथवे सिधी इनको भी माता ही दिला है आठवे सिधी का तो भगतों नाम वशी तो बोला जाहाए आठवे सिधी का तो भगतों नव रात्रों की नवे दिन जुमा के रूप का ध्यान लगाए इस स्रिष्टी में कुछ भी अगम्या उसके लिए नहीं रह जाए इस ब्रह्म्हांड को जीतने का भी सामार्थ वो तो पाही जहाए भोले नाथ जी इसी रूप का भगत सोयम ही ध्यान लगाए अर्धनारीश्वर रूप वो अपना कहते हैं तब ही बना पाए अर्धनारीश्वर रूप था ऐसा सिर्फ भोले ही जिसको पाए भोले नाथ क्यों अर्धनारीश्वर अपना रूप बना कर आहां इसकी भग तो एक कथा है आओ अब हम तुम ही सुना इसकी भग तो एक कथा है इस स्रिष्टी की रचना करने भग तो जब ब्रम्हा जी आहाई विश्नु जी और भोले नाथ को ही तो उन्होंने दिया बनाए चितने भी प्रामी स्रिष्टी में ब्रम्हा जी ने भग तो बनाए वो तो बने है सारे ही नर्म नारी अब तक नहीं बनाए लगे सोचने फिर ब्रम्हा जी ऐसी स्रिष्टी ना बढ़ पाए आयो हो जाए इनकी पूरी फिर से खतम स्रिष्टी हो जाए ब्रह्माजी चिंतित हैं बड़े ही उनके समझना कुछ भी आए ब्रह्माजी फिर बैठ गए है बोले नात का ध्यान लगाए ब्रह्माजी फिर बैठ गए है असमन जिसमी है ब्रह्माजी कैसे सिष्टी अब बढ़ पाए इसलिए तो भोले नात का बढ़ गए वो ध्यान लगाए सिष्टी का निर्माण हो कैसे और आगी कैसे बढ़ पाए भोले नात में इतनी शक्ति वो ही रास्ता सही दिखलाए ब्रह्मा जी फिर भोले नाथ का करने को तब बैठी ही जहाए कठिन तपस्या की ब्रह्मा ने ताकि भोले भेद बताए ब्रह्मा जी के देख तपस्या भोले नाथ बड़ी हर्शाए अधनारी श्वर रूप बना कर ब्रह्म्हाजी को अपना दिखा है अधनारीश्वर रूप बना कर अर्धनारीश्वर रूप में भोले ब्रह्म्हाजी के सामने आए आधानर है आधीनारी ऐसा अध्वत रूप बनाए महागोरी से पाई से भी तब ही रूप बनाए पाए ब्रह्म्हाजी ने रूप जो देखा देख रूप वो बड़ हर शाहै अर्धनारीश्वर रूप स्फिर तो पिठक पिठक दोनों हो जाए एक तरफ शिवशंकर बोले एक तरफ माई शक्ति आए शक्ति का यह रूप देख कर ब्रह्म्हाजी नारी है बनाए से भी दात्रे की एक्रपासे ही संभव भकतों हो पाई सिधी दात्रे की एक्रपासे माता सिधी दात्रे भकतों मादुरगा का रूप बताए यही भगता है जगजननी और जगदाती बोला जाए उसका माहोल होता नवरात्री जब जब भी आए सजते है पंडाल वड़े ही भकत जुम करनाचे गाए पूजा करते मादुरगा की नवरात्री जब भी बड़ी लगती भगतों की दर्शन करनी जो भी आए और माता के मंदिर जतने उनको खूब सजाया जाए होती आरती सुबह शाम है घंटे शंक और नाद बजाए होती आरती सुबह शाम है रूप अनिको है माता के और अनिको ढाम बताए अपने हर एक रूप में माता भगतों पर तक्र पावर सहाय कभी बनती माता जो आला श्रीधर भगतों की लाज बचाय अकबर मुसलिम हो करके भी नंगे पावं तरपी चलाए माने गया मा की शक्ति को भोड़ा जिन्दा जब हो जाए भगतों की जब होती परिक्षा माता लाज बचाने आए और जब जब संकट आता है मादुर काही उन्हें बचाय दानव और दुरजन है जतने मा की नाम से ही घब राए दानव और दुरजन है जतने कभी माता काली रूप में दुष्ट जनों को मार गिराए चंड मुंड से दानव भगतों इनके आगी नाटिक पाए महिशासुर मर दिन ही बनी जब महिशासुर को मार गिराए कन्या रूप बना करे ही भाग दश्रीधर के घर आए हर एक रूप में माता अपने सब भगतों के काम बनाए पूजा सारा जगत है करता नवरात्रे जब जब भी आए हंस राज दिल हन भी माता आपके दर्शन करने आए फौजी सुरेश और जोती तिवारी भी मा खड़ी है शीश जुका है फौजी सुरेश और जोती तिवारी समय करने तिवारी तिवारी पूजी सुरेश और जोती तिवारी अच्छ ये करने दो